अब ही क्या करना चाहते है गुल करने सेर उन चारों को बचाने के लिए हमें कुछ ने कुछ करना चाहिए सर कुछ ना कुछ मतलब सर आपको तो पता है कि वो लोग रेस के ओपरेशन करते हैं सर वाट नॉनसेंस तुम तो जानते हो ना कुछ दिनों में जी एट समिट होने वाला है पी एम के साथ सबी लोग उसी तैयारी में लगे हुए है पूरी दुनिया की नजर इस वक्त इंडिया पर लगी हुई है और इस वक्त कराची जाकर रेस्क्यू आपरेशन करोगे तुम ल कर रहे हो देश के लिए अपनी जान देने को मैं हर दम तैयार हूं पाकिस्तान में बैठा आदमी हम कौन है हमारा नाम क्या हम कहां रहते हमारी फैमिली के है सब डिटेल्स हासिल करके हमारी यह लोगों किड्नैप कर रहे हैं तो इंडिया में उनका नेटवक कितना बढ़ा कर रहा हूं लोग अर्जुन तुम्हें जो टाइम दिया था वो खत्म हो चुगा तुम कौन हो सबको पता चल गया है तो अब तुम्हारा रौ का कोई संबन नहीं है यो गेट डैट इन फैक्ट तुम यहां मीटिंग में हो यह सबसे बड़ी गलती है सर वी है प्लीज सर उ सर मुझे गवर्मेंट का सपोर्ट नहीं चाहिए कराची के एजन्स का सपोर्ट भी नहीं चाहिए सिर्फ आप जाने के ओर्डर दीजिए सर एमोशनल होने के लिए मैं कोई फादर या फ्रेंड नहीं हूं रौक अचीफ हूं मैं मेरे उपर भी कुछ रूल्स हैं अप्रू देश के लिए जीने वाले चार लोगों की जान नहीं बचा पाए तो देश को क्या बचाएंगे सर अर्जून अर्जून तुम यहां क्या कर रही हो घर पर नहीं गई सिक्योरिटी का क्या हुआ तुम्हें अकेला कैसे छोड़ दिया कौन हो तुम रामकृष्ण तुम कौन हो अभी तुम घर जाओ मैं बाद में बताऊंगा जब तक मुझे सच नहीं पता चलता मैं नहीं जाओंगी मेरा नाम रामकृष्ण नहीं है 1993 से लेकर 26 ग्यारा तक इंडिया में 50 से ज़्यादा टेरिस्ट अटेक हुए है इसमें जो भी देश अफेक्ट हुए है उन देशों की लिस्ट में इंडिया टॉप त्री में है इस टेरिरिज्म को पाकिस्तान के ISI का सपोर्ट है उसके अलावा यहां के लोग भी उनसे मिले हुए हैं है इस करेंटली सेकेंड मोस्ट वॉंटेट क्रिमिनल ऑन आर्थ नीडलेस टू से नंबर वन फॉर इंडिया एब्राहिम कुरेशी फेक करेंशी ड्रग ट्रेडिंग 1993 सीरियल बॉम कीलिंग एनी टेरोरिस्ट एक्टिविटीज इन इंडिया डिरेक्टली कनेक्टेट टू हीम सर पाकिस्तान ने कुरेशी को अपने पैरामीटर में पूरी तरह से सिक्यूरिटी दी हुई है उस देश के प्रेजडेंट से ज्यादा इज़द कुरेशी को दी जाती है इन सारी बातों का प्रूफ उसके घर के एड्रेस के साथ सारी इंफोर्मेशन इस फाइल में है गुड वर्क कुलकर्णी दो महिने के अंदर जी एट कंट्रिस की समिट होने वाली है इंडिया में जो आतंकवाद हो रहा है उसे स्पॉंसर करने वाला पाकिस्तान है आसे सब्सक्तान है यस्सिर बाश्यक्ति। बाश्यक्ति॥ बाश्यक्ति॥ कराचे कराचे के एजेंट्स का इंटरसेप्ट किया है रिकॉर्ड भी किया है यह वोइस मेसेज़े सर्ट लेट में है थैंक्यू सर बोलिये सर नाइंटीन नाइंटी थी का सीरियल ब्लास्ट का मेन एक यूजड कुरैशी का राइट हैंड अब्दुल सलीम टॉटे सिस्ट को सीरिया आ रहा है हां तो सर वी आर प्लैनिंग टू कवर्ट ओप्रेशन हम लोग उसे ज़रूर इंडिया लेकर ये तुम क्या कह रहे है कुल करनी सीरिया में जाकर कोवर्ट ओप्रेशन करोगे फेल हो गया ना तो उस देश के साथ हमारा जो रिलेशन है वो खराब हो जाएगा अंतर राश्ट्रिय स्तर पर भी हमारे इंडिया की काफी बदनामी होगी दो महिने रुख जो येट समिट होने के बाद देखेंगे सर अब्दुल सलीम दस साल बाद फर्स टाइम अपनी कंट्री से बाहर जा रहा है क्यों जा रहा है पता नहीं सर मेबी दियर प्लैनिंग टो अटेक ओन इंडिया सर इंटेल बहुत स्टॉंग है और ये कवर्ट ऑपरेशन है ये रिकॉर्ड्स में नहीं होगा अगर मिशन फील हो गया तो हम प्रेश में बोल देंगे कि इंडिया का इस इंसिटेंस से कोई संबंद नहीं है बाइचांस अगर वो हमारे हाथ लग गया तो उससे हमें जो इ इस ओपरेशन को लीड कौन करेगा अर्जुन अर्जुन शेखार नहीं हो एक कुछ प्रकाल देखांब का विर्म को आखा प्राश्ट सम्ट्रिबश्य। फोड मिशन का स्प्राविश रविश्ट करा ड्यक्या देखाए रचुन नौट्साइपा अइसम ड्सेट अंट्ट्राव अश्मेन ने इसा माँट्ड कर से ढ़ेश्य। एमाद, इन पोसिए वाल सेट सर्थ कोपीए 15 ने गांट फ्लोर 20 ने फर्स 10 ने टर्रास 20 ने परिमिटर 20 ने फर्स 20 ने फर्स 20 ने फर्स अनदर टू मिनिट्स तार्गेट विल बी देर अर्जुन जो आ रहा है वह कौन है कनफर्म करो एमद, गेट थे कनफर्मेशन पूरे 15 लोग आ रहें सर और टार्गेट सेंटर कार में है और विज्वल कनफर्मेशन टार्गेट मास्क में सर अश्वेन, कॉप एंट अश्वार जो रहें अश्वारे विज्वल दूए अश्वारे विज्वारे भाई अश्वारे विज्वेशन अर्जुन, विदाउट विज्वल कन्फरमेशन, आइकाइड नौट अहेड उसे कार से बाहर आने दीजिये, सर । अःस्फेर कि में पुलाइक कीना कार मीच्ताओ नौक इंञे हुएड एक जिये खीना क्योंदून, शक्याहरी को टून त staST कालुक्तों, बत् Benjamin- है। अच्छएं, अच्छोन इन पॉजिशतों पॉजिशन अच्छरोन आया हमकॉच्छ करतЬ एंजिश्टिट है। एचििदें Ever? अर्जुन it about the mission now ना में जहेश अगे 자um 것을' सब्सक्री में और अपाउने पारे में मुझे एंटेल मिले यू करेक्ट है जिस कार में वा आने वाला है और जिस कार में आया है उसका details match हो रहा है इसका मतलब वह अपाउनी अप्दुल सलीम है सर तुम्हारे तरीके से या उपरिशन नहीं चला सकते, Arjun, इसमझे आपको कन्फरमेशन चाहिए ना, सर, पांच मिनिट में देता हूं Arjun, वट? वी लोग्स दो ओडियो, सर, वट? गाइस, प्लान बी वांच, रांच, रांच! Alpha three down Bravo four देल्टा फाइव शिक्स डेल्टा फाइव शिक्स परेंग电 वेव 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 वह जो झाहा हैं, आप नख करें आप हैं कर दो दो झाहा है आप है यह लुग आप है वह लुग को पर मैं यहां। पटने कुछ है। 800 M300 अच्छ में चूच्छछ एपीर's भीर में पाउड रिसोंट्ट्सक्ड्स कौन रे तू साले नाम है अर्चुन इंडियन 시 Har fluffy Please confirm it Sir operation के बाद किया confirmation मंग रहे हो Just take him and leave the spot immediately Go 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 Fast fast आजा आजा करेंगेंगे, बारे विकल, जाने ना पने, ताड़े भीजुआ कमान, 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 कमान ताइट शुख, अमी विकल इपने, चाप एक पाँटे नुझ था थाइग भू भू कमान आडीच! कमान! आडीच! अफ गाद... धो गो! गो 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 गो! गो खो और मोट भी! बग जाओ! गो खो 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 बोड़ोडों! शाल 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 उट्चा! अजा! शाल! खाँ पाँ, खाँ खाँ! जो तो फिक अपक पूप पाँ आध में वाँ झाल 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 पहले तुम आउडर लेना सीख लो तुम टेंशन देकर मुझे माड आलोगे इसको जड़ा देख लेना आउप्रेशन तो सक्सेस हो गया ना सर् जाती तो हमारी नौकरी जली जाती नो हमारा सर जोग जाता है सलीम भाई कैसे हो अब सुधर्जा सलीम इंडिया बदल गया है अब हम लोग भी बुरे लोग बन गए सलीम के साथ जो लोग आये थे उनकी बॉड़ी को उन लोगों ने आल्रीडी करनाची शेफ्ट कर दिया है कुरेशी को पता चल गया होगा कुरेशी के दिमाग को समझना बहुत ही मुश्किल है तो मारी पंच लाइन क्या है हम एक्सपेक्ट दिया नेक्सपेक्टेड ओनाओ भर्मा दिलहीत यासे एक्सफरानि लहतीत खजरांद पंच स्क्राब जही चाहिक्क धात जायों क्वाद्स कांड़ी छादको क ही फेल्दील हल्दीलनादीन Хभी बाल झंदा हम भंच यारथ नहीन व्ह杂त है आक्सपेक्स ? झाल जाओ झाल शूलिकाते बाइब अपाध। इंडियावाले शायद भूल गए कि मैं कहुँन हूं आग से खेलने का अन्जाम क्या होता है ये मैं फिर से उनको याद दिलाऊंगा बुद मॉनिंग दिल्ली अरे रामकृष्णा क्या हुआ तुझे अपने बैंक से लोन दिलाने को कहा तो भाग रहे हैं कहना अंटी आज कर लोग बैंक से लोन लेकर लंडन भाग रहे हैं ना तो बैंक मैनेजर जड़ा दरा हुआ है लेकिन हम अपना घरबार छोड़के कहां भागेंगे हाँ हाँ मैं अभी बैंक में हूँ गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग सर्थ हरे तो यदेज बोलते हैं अफ्टर सो मैं अभे संफिन अफ्टर सो में डेस सेट पर क्यों बैथे खोग ट्रौ मूलते हैं बेकार परमेश्वरम बोलते मुझे बच्चे आपा आप कह कै बुलते हैं अर माबब अब बहते अ और कुछ जडिटेल्स चाहिए आग्या हो तो वो भी बता दू सारी सर आप मेरी सीट पे बैठें और नहीं तो क्या करूं क्या करूं मैं अपनी 30 साल की सर्विस में 30 दिन लीव लिया होगा मैंने और तुमने तीन साल की सर्विस में 365 दिन लीव लिया है बोलने का तो कोई फादा है नहीं जिस स्पोर्ट्स क फैमिली को टीवी के सामने बिठा देता हूं मैच तो होता है लेकिन मैच में जराब नहीं होते है यह भाई साब इसको टीवी पर देखा है का नहीं है इसा नहीं है सर कोच और कैप्टन मुझे धकेल का 12th मैं कहकर बेंच पर बिठा देते हैं सर अच्छा ठीक है चलो माल लेत लेकिन प्लेयर्स को पानी तो पिलाओगे सर मैं प्लेयर हूं सर्वर नहीं हूं सर रो इगो शीगो नहीं चलता है प्लेयर्स को सारा काम करना ही पड़ता है ओके सर अगले मैच में उनको पका पानी पिलाओंगा सर मतलब अगला मैच भी नहीं खेलेगा तू तो एक काम कर इन सब को कॉल कर, क्यों लोन नहीं भरा के सर, करेक्ट टाइम पर भरा है, अगर हम इने फोन नहीं करेंगे न, तो यह हमारा बैंक बूल जाएंगे, जैसे तुम गेम भूल रहे हो, इसमें हजार लोगों का नंबर है, कम से कम पांसो लोगों को फोन कर, और लोन के लिए बोल वो हजार लोगों वाली फाइल है ना, हाँ सीनु भाई, कम से कम पांसो लोगों को लोन लेने पर मजबूर करने के लिए बोला है ना, कहसे बता आपको, अरे इतनी दिन आपकी कुरसी खाली थी ना, तो हमको फाइल देकर बिठा दिया, और पूछने पर बोला, टीम हेलो, मेरा नाम राम कृष्णा है, मैं एस्बीडी बैंक से बात कर रहा हूँ, आपको परसनल लोन, होम लोन, गोल लोन, कुछ और चाहिए, वो मिलेगा, सीनु भाई, आज कर लड़कियां बहुत ओपन हो गई है, नेक्स्ट कॉल किजिए, क्लोस कर देंगे, हाँ, हाँ, ह देखिये, राम कृष्ण जी, हमारे पास दो ही ओप्शन है, पहला, मसका लगाने का, और दूसरा, जाड देने का, फर्स्ट में तकलीफ होगी, सेकंड रिवर्स करो, आप शुरू हो जाओ, रिवर्स? अरे यार, फोन पे हमें कोई भगवत गीता का पार्ट नहीं सुना र परच्ट, होम लोन पे 9.5%, गोल लोन पे 8.5%, अगर मुझे गुसा आया ना तो, चाहा कर लोगी, क्या कर लोगी तुम, यू क्रोसिंग यू लिमिट्स, कैसी क्रोसिंग यू लिमिट्स, रोज रोज बॉर्डर क्रोस करना, यही मेरे डूटी है, तुम कहकर बात कर रहे हू लेकिन जगडे के बीच में इस तरह से मेरा नाम लेने के क्या ज़रूरती, प्रूटीम स्पिरिट्स, सार। अच्छा हुआ, मेरा गोत्रे नहीं बताया, अगली बार वो भी बतातू कर रहे, मैं तो मस्टबॉलोर, क्या बात है, सर। कि मैंनेजर की केबिन कहा है उस तरफ थैंक यू अरे यह तो चूरी की तरह है ना ऐसी चूरी जिसको अगर हाथ लगाओगे तो हाथ ही कट जाएगा अच्छा यह अंदर चल क्या रहा है रामकृष्ण जी मैंनेजर को लकवा कैसे मार गया कुछ रॉंग बोल दिया होगा इसलिए कपड़े की तरह धोर ही लगता है ओहो अरे वो इधर ही आ रही है चाहिए आये मैडम आये यह रहा इस रामकृष्ण नहीं आपको फोन किया है हलो फोन प तो आप क्या करोगी थेंक्यू फ़र सपोर्ट सिनु भाई टीम स्पिरिटा जी क्या कहां टीम स्पिरिटा मिस्टर मैंजर अज साटड़े है क्लोजिंग टाइम है इसलिए छोड़ रही हूं मंदे मॉनिंग 10 30 को मेरा अकां क्लोज करके एक्सिस मैंक में शिफ्ट हो जाना अरे मेरा कहने का यह मतलब नहीं था मैंडम क्या सर आप इना मसका लगा रहे हमारे बैंक में जितने कस्टमर है ना उनमें से एक चीटी भर है अटा देंगे आपका अकांट आप निकलिए मेरे बारे में आइसा बोला हां बोला तो क्या कर लोगी रामकृष्ण जी टीम लेकिन यह हमारी बैंक के लिए बहुत इंपोर्टेंट है अरे यह उसी के लिए खोला गया अच्छी मेरा मतलब उस लड़की के लिए यह ब्रांच खोला गया यह कोई करोड़ पती है क्या बिलकुल है आश्वर्या मैडम एश्वर्या राय तो नहीं है ना आश्वर्या र उसने मुझे एक दिन का टाइम दिया है वहीं टाइम में तुम दोनों को देता हूं उसका अकाउंट इस बैंक में हर हाल में रहना चाहिए नहीं तुम दोनों इस बैंक में नहीं रहोगे यह मैं कह देता हूं प्रिंग्टोन है तो के अगर कोई है नी तो आपको खुदाना होगा आज जैसा प्लान किया था वैसा होना चाहिए यहां से निकलने में भलाई है हलो तुम कौन हो वह एषवियम है तुम लोग कऊनो ये सलमान में शारू कहा है अजा को बिली तुम ळुद यहां भी आ गया है कानी का फ़ो पूलीजर्श को फोन करते हैं मीड़ मेडम वैने बार मेरे वाद मेरे वात सुनलीजय से क्लैंट हो कुछ हो ना प्लीस मेसं जालिक करने तो मैडम इसके लाब आप जो भी कहोगे हम करने को तयार है कालिका इले बाहर निकालो अभी अभी आप ज़रा समझाइए मैडम को समझाइए यह क्या है हर वक्त ही अपने आस-पास बाउंसर लेकर घुमती है हम इसको मना पाएंगे क्या रास्ता भी तो नहीं है या तो लड़ो कानिका क्या कर रही हो तो तुम तीनों में क्या जगड़ा है मुझे नहीं पता लेकिन अभी हमारी हर बात मानेंगे आखरी वर्त में काजा भाई ने भी टांग देदी है तो यार वीकेंड सारा वेस्ट हो जाएगा तू रूख यार चलना उनको बकरा बनाते हम लोग नो उसके लिए ये लोग बिल्कुल लें तू रहने दे मैं देखती हूं हां तुम्हें उनके बारे में कुछ नहीं पता अभी उनकी हालत बहुत खराब है तू मुझे एक मिनिट दे मैं सब सेट करती हूं मैडम जी ने क्या बुला मेरी सहेली बहुत गुस्से में है अच्छा आप किसी तरह उन्हें समझाइए ना वरना हमारी जॉब चली जाए बदले में मुझे क्या मिलेगा सीनु भाई तो आप हमसे क्या एक्सपेक्ट करती है हलो हलो सीधा हाइवे पे मत जाओ तुम पहले लेफ्ट लो 200 मीटर जाने के बाद राइट लो उसके बाद लेफ में मैं भी उसी की बात कर रही हूं वहां जाओ और आठ बर्डवाइजर लेकर आँ सिर्फ सोडा पीने वाली नहीं बीयर पीने लड़कियों में देखते ही समझ गया था पीने के लिए नहीं बालों के लिए मंगवा रही हूं बीयर से बाल धोने पर मस्त चमक आ जाती है अरे बीडिया हॉट किसी ने देखा तो नहीं कुल हो गई कि तुम्हें कुछ पता नहीं होता फिर गल्ति कर देते हो और मां भी मांगने तरवाल से पहाते हो आप जो बोलेंगे हम करेंगे कल फोन पे अड्रस बताओंगी आज आना सब सिप कर देंगे हाओ ओके माडम भूल मैं ने तुमसे बिल रखने के लिए कहा पिर इसके पैसे कौन देगा तुम्हें पैसे चाहिए जॉब चाहिए जॉब चाहिए आपको बियर चाहिए पिजा ओडर करना बहुत भूख लग रही है यार आदा बर्स है जी यह सब क्या है सुब ऑफिस में रात को घर में और अ मैं प्लीस मेडम हम गरीब दिनात महनत करते है तब कहीं हमें पागार मिल जिसे भूझाए घर जिसे बोलें किया तो कैसे बोलें तो कैसे बहाँ कर्यों क्या बात कर रही है मैडम अगर यह गलती आपका पड़ी करता तो आप उसे भी सदा देथिक्या बोलो इसे बोलो और Right now Madam, order please? Yea, I'll have one gluten-free thin-crist pizza. Extremely thin-crist, and I wanted to add nice black and green olives and also I wanted to add a lot of Alipinos and less cheese. I want a lot of Aspiringes in that and as I already told you, add some cashew, chips, and a lot of... Brother, you can give someone else to give it to. Thank You Sir. Hey, what did you send him back? It's new ma'am. His uniform is old, but not shoes. अगर गलती की तो नौकरी चली जाएगी यह डर उसके चहरे पर दिख रहा था और प्लीज क्या वो नया है येस मैम ठीक है मैं बाद में बुलाती हूं थैंक यू मैम इतनी शॉट टाइम है इतनी डीटेल्स कैसे पता चली यू मनाए 576 मेगापिक्सल मैम इंसान उसका इस्तमाल करना बन करके 16 मेगापिक्सल सेल फोन यूज कर रहा है अच्छा तुम्हार तुम्हारी फ्रेंट्स मुझे देख रही है और चार लड़के तुम्हे देख रही है और तुम इस वक्त मुझे देख रही हो कि अजह दिख रहा है वही बताएं तुम्हें। जो लेहीं दिख रही होगर है Beginning ने बेड़ उसने जो पूछा वही में हमारे बादो मारे मनेजर का कर एंदुशों कीजी माणम। हमें। व्यूं व करतू और विसरा निदेया आफकाम्त to fai गारशांय अधेご हैं just मेंधं प्लिद्यग कशंड्रोवन करो में तुम लोग मेरा पिछा करना भंकर दो इसके लिगे जो कहोगे वह में करोंगे फिर आप कहना कि अकान और जाया थो तेना निंकाले एक मेंटा मैडम जी आप से बात करना आख आख एक मेंटा से अबात करना आख एक मेडम मैनेजर यस माम तेंक्स तेंक्स अब्दूल सलीम के पास से तुमने जो लैप्टाप हासिल किया था उसमें से कुछ सेंस्टिव इंफॉर्मेशन मिली है पागिस्तान में जो हमारे एजेंट्स काम कर रहे हैं उनकी सारे इंफॉर्मेशन उसमें है उसको कैसे पता चला सर सलीम को जब तुमने पकड़ा उस वक्त रेट जकेट में एक बंदा था जिसे तुमने शूट किया था याद है ने तुम वो राव एनालिस्ट था उसी इंफॉर्मेशन के लिए सलीम वहां गया था बट वो इंफॉर्मेशन आएस साय तक पहुचा या नहीं ये पता नहीं नहीं गया, अगर information गया होता, तो हमारे लोग अब तक मारे जा चुके होते, ऐसा नहीं हुआ मतलब information ही safe कल Salim को court में submit करने का order मिला है It's too dangerous sir, इस secret के बारे में जानने वाला Salim अकेला है Salim के पास जो है उसके अलावा, उसके पास हमारी जो information है वो dangerous है वो उनको चाहिए, इसलिए उन लोगों ने Salim को जिन्दा छोड़ा हुआ है, सो, पक्का Salim को भगाने का प्लान किया जाएगा कल जब Salim को court ले जाए जाएगा, तब उसे भगाने की कोशिश की जाएगी, ऐसी news आई है जब मालूम है कि dangerous है, तो court क्यूं लेकर जाएगे, अगर इन सब बातों से डर जाएगे, तो देश रुके से बचाएगे किस route से लेकर जा रहे ह। Route map यह है तिहार जेल से court 15 km के distance पे है ट्राफिक को कितना भी कंट्रोल किया जाएगे, कोट पहुचने में minimum 20 मिनिट लगते हैं यह 20 मिनिट हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट है तिहार जेल में और कोट के सराउंडिंग में हेवी सेक्योरिटी होगी इसलिए वो लोग on the way ट्राइ करेंगे अगर बाहर ले आए तो बाद में पच्टाएंगे अगर बाहर ले आए तो बाद में पच्टाएंगे अगर दोशन का एक पैरामीटर होगा उनको क्रॉस करके उसे ले जाना आसान नहीं है 已经 कहां है अभा इक पुल क्रीे अप्रीजी पाम अप्राँ फ्रॉस प्रॉस क्लिए धो deficे है तो इह है झाल, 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 झाल झाल, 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 झा बस बसे डो, और वाम सिर को सरी तर जुडर हा समय जहा संथ दे कि अग़ धार पाँ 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 हर इंडियन्स के घर में बॉम लगाना पड़ेगा साला हस अगर मुझे कुछ हुआ तो इंडिया में आग लग जाएगी लग जाएगी लेकिन इंडिया में नहीं कुरेश के दिल में पाकिस्तान कैम्प में कि सोले अरे अरे गोणना मैड तुमने क्या किया जानते हो तुम वह जिन्दा क्यूं चाहिए था सर वह कोई सच्चा ही बताने वाला नहीं था खुरेशी के खिलाब ले कुछ नहीं बताता अगर जिन्दा रहता तो किसे होटल को कैप्चर करता किसे अरब अरग में जूट जाता चाहिए मिनिंश्टर को मीडिया को हुमएन राइट्स वालो'm को कन्विंस करना कितना मुश्किल होगा पता है तुम्हेंगा OUT भागने के कोशिश करने वाले अब्दुल सलीम को, जिन्होंने उसे भगाने के कोशिश के उनको आर्मी ने मारा है बोल दीजिए फुरेशी के अलावा सब लोग खुश हो जाएंगे फुल सिक्योरिटी के बीच में से अब्दुल सलीम को जेल से कोट ले जा रहे थे उस वक्त अटेक करने वाले टेरिस्ट और आर्मी के बीच जो फाइरिंग हुई है उसमें अब्दूल सलीम और उसके साथ ही मारे गए अब आगे क्या करेंगे अब आगे क्या करेंगे एंज्वाय यो टी हलो अभी कहा है उप सौरी मैंने तुम्हें बताया नी किसा साथ पार्टी कर रहे हो अरे नहें फ्रेंड्स नहीं हमारे रामकृष्ण अच्छा रामकृष्ण के साथ हो ओ सारे दोस्त एक साथ बैठके कहीं दारू पी रहे होंगे आधी भी होई होगा मुझे दे मैं देखती हूँ कि फोन कट कर दिया है अर्जुन इसकी शादी हो गई है और एक लड़का भी है इसकी वाइप प्रिगनेंट है इन दोनों की अंगीनत गर्फ्रेंड्स हैं मैंने सब देखा है अरे क्या तू हसरा है अरे क्या तो यू मैन मेरी कभी शादी नहीं होगी सर लेकिन हमने तो शाद जी रहे हैं एक सच्ची और एक जूटी सब को पता है जो मुझ पर भरोसा करेगी उससे में जूट नहीं सकता है कमाओ न अर्जुन जो लड़की विश्वास करेगी वो आएगी उसे बताने की क्या जरूरत है जो लड़की तुम्हें समझेगी वो विश्वास भी करेगी उससे जूट बोलने की जरूरत नहीं है दाट सौल वरी सिंपल वाइव वाइव विश्वास करेगी विश्वास करेगी जूट होगे तो जरूर मिलेगी सर्च फॉर इट हमारा काम तु यही है ना कुछ नहीं होगा तुम्हें क्या हूए इसे कुछ दिनों से जब आप भी ना ठीक से खा रहा है ना ठीक से सो रहा है रात को चीख रहा है और सुबद चीक रहा है रात को चीख रहा है मतलब ओ ऐसी आवास हाई il- pleased जडी डॉक्ट कभी कभी टांग उठाता है मेरे आते ही ड instrumentsि म 예 मैं इसके बारे में पूछ रहा हूँ तुम्हारे बारे में नहीं हम चीखता है तब टांग उठाता है वोल नाइट दो बहुत चोता है लेकिन काफे स्ट्रॉंग है कोई मेडिसेन हा तो मेडिसिन से काम नहीं चलेगा, उम्र हो गई है ना, स्त्री स्पर्ष की चाहत है, मतलब जैसे हमारे लिए डेटिंग होती है, वैसे ही डॉग्स के लिए मेटिंग की चाहत होती है, अब करना क्या होगा डॉक्टर? इसके दो तरीके, पहला स्त्री डॉग के साथ इसकी मेटिं हो सकता है हां रेयर ब्रीड लेकिन इतने बड़ी शहर में सेम प्रजादी की फीमेर डॉग कहां मिलेगी यह तकलीफ उठाने की जरूवत नहीं है हमारी पपी को 500 देंगी तो वो एड्रेस बता देगी पपी मतलब आप खुटा समझ रहे हैं है है माय रेसेफ्शनिस्ट पप येस डॉक्टर येस जाये जाये थांक्यू डॉक्टर अड्रेस तो यही है ना एड्रेस सो करेक्ट है अब स्क्यूज मी अरे आप यह लोग यहां पर यह आपका घर है ऐसे समझे आये हो माइग गॉड कम नाइस प्लेस सो क्यूट बिल्कुल मेरी बॉबी की तरह है बेबी सो क्यूट वॉट्सर नेम पेको वैसे मैं यहां आपके लिए नहीं इसके लिए आई हूं अच्छुली मेरे पास भी सेम ब्रीड मेल डॉग है बॉबी डॉक्टर ने इन दोनों की मीटिंग के लिए मुझे आपका एड अगर हम अपना जगडा भुलकर इन दोनों की मीटिंग करवा दे तो इंट्रेस्ट आपको क्यू इसको होना चाहिए इसको इंट्रेस्ट नहीं है यह आपको कैसे मालूम अभी आपने गा ना डॉग इसमान बेस्ट फ्रेंड रामकृष्ण जी आज ड्राइड है आज घर म तुम यहां कैसे हमारा बॉबी राद भर चीकता रहता है बस उसका गला दबादो बिलकुल शान्त हो जाएगा अरे रे कैसी बात कर रहे हो तुम अपनी पैको को मेरे बॉबी की साथ एक घंटी के लिए चोड़ देंगे बहुत अच्छा होगा यह क्या है रामकृष्ण ज चाहिए उसमें इनका क्या कसूर अरे जाओ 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 लाव से इतनी बियर मंगवा कर हजम कर लिया और उसके बाद हमें धक्के मार कर भाह निकलो दिया था तब यह शराफत कहा थी चलो निकलो यह से अब तुम सरा जादा ही बोड़ रहा है पूरे शेहर में इस प्रेट देना होगा अब खुद आएंगे तो फाइफ थाउजंड मिलेगा है फाइफ थाउजंड है ओके थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक बॉबी आ गई तुम्हारी स्नूपी फ्रेश है एज कितनी है त्री मॉंस डॉक्टर यह तो बहुत छोटी है चाइल अब्यूस्ट क हो जाएगा लेट्स गो हो थैंक यू थैंक यू क्या हुआ हम बहुत ताड्याब चलो डाक्टर कैसे हैं आप गुड़ यह देख आ गई तेरी मेल डॉग नोट पे मैंने एज मेंशन किया था एक्चुली मेल या फिमेल का जिक्र नहीं किया था इस बार एड़्जस्ट कर लेकिन ये कैसे पौसिबल है डॉप्टर ही सुप्र pró 뭐 करती है आश्षू जब जान पहचान हो जाती है तो मैं पूरा नाम लेकर नहीं बुलाता है और जब मेरी जान पहचान हो जाती है तो मैं फीजने देती आश्ug Finally, क्या है अब पूरे शहर में सिर्फ एक ही कुटिया पची है जो उसी गधे के पास है पर वो मानी नहीं रहा इंप्रेस कीजिए कैसे इधार आपका बॉबी और उधर उसके कुटिया दोनों में अगर साथ मिच्छा जागेगी तो क्या मतलब बिना दर्द के हैपी एंडिंग किसको आपके बॉबी को और कोई रासा नहीं है क्या ओनली वन फसाक जैसे कोई अपसरा साधी पहन कर आ रही है ऐसा लग रहा है आपके खिसमत देखकर बहुत जल्लों हो रही है मुझे अगर अगर यह फिर से अमारी कंप्लेंट ने करें रहे है रामकृष्ण जी मुझे भी कुछ समाज मेंने यह आरा सिनु भाई तु बहुत बोलता है बहुत बोलता है जबान को लगान दे सिनु रामकृष्णा संदर आ अब ही आप थिंता मत किजिए मैं देख लूंगा ऐ और तु मना कर रहा है इंट्रेस्ट नहीं है सर क्या मतलब इंट्रेस्ट नहीं है तु और तेरा वो दोस्त इस बैंक में रहे इसमें मुझे कोई इंट्रेस्ट नहीं है फिर भी मैं एड्जेस्ट कर रहा हूं ना मैंने अभी एड्जेस्ट किया तो मेरे फ्यूचर में प् अच्छा चलो फ्री में मत आओ घंटी का क्या लोगे बताओ बाबारे बाबा घर का प्रॉब्लम है तो रिसॉर्ट बुग कर लेंगे बाबारे बाबा आप कितना भी कहलो मेरा दिल नहीं मान रहा एक खूबसरत लड़की सामने से ओफर दे रही है फिर भी समझने की कोशिश नहीं कर रहे हो आप भी तो एक मर्द है ना रामा कृष्णा सर आज कल की गंदी दुनिया वासना के पुजारियों से भरी पड़ी है इस कल यूग में मैंने मर्यादा पुरुशुक्तम को देख लिया मेरा जीवन धन्य हो गया लगता है स्कुरू डिला हो गया बापरी प्लीज अब तो मान जाओ ना प्लीज माफ करो बाबा हम यह क्यों आए हैं अब उसे किड्नाइप करने के अलाबा हमारे पास कोई रास्ता नहीं उसको किड्नाइप करना है नहीं उसके कुत्ते को यह देखो जावियों का गुच्छा लाया हूँ तुम भी ना खुल गया क्या कर रहे हो डॉग प्रिंसस का है सुनकर पता कर रहा हूँ अच्छा बेडरूम में ओके चलो माई पेपो कितना टाइम लगेगा बस हो गया हूँ कितना टाइम लगेगा हूँ कितना टाइम लगेगा हूँ जलते हैं सोरी ना प्लीज तुम मुस्कुरा रहे हो हरी बाप्रे मैंने तो मैंने तो सोचा तुम दाटोगे और किटनापिंग का केस करके हमें अंदर करवादोगे मैं यही करने वाला था लेकिन तुमने बॉबी के लिए जो रिस्क लिया उससे मैं कन्विंस हो गया थैंक यू कॉफी प्योगे तुम? तुम कॉफी भी पीती हो क्या? हेलो, मैं शरीफ लड़की हूँ हाँ वो तो कभी-कभी फ्रेंड्स के साथ चल जाता है बस इतना ही अखेली रहती हो? या, जिस्ट मी एन बॉबी ममी पापा? मेरी मा नहीं है पापा दूसरी शादी करके आस्ट्रिलिया में शिफ्ट हो गए साल में एकात बार मुझसे मिलने आ जाते तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता बट फोन पर भात करने के लिए भी उनके पास टाइम नहीं है बर्ड़े में गिफ्ट और साल में एक फोन कॉल कभी-कभी फैमिली को बहुत मिस्स करती हूं बट दास लाइफ राइट? तो आम हैपी कॉफी बहुत अच्छी थी थांक यू बैंक में इतना ज़्यादा गुस्से में और यहां तुम्हें इतनी शान देखकर अच्छा लग रहा है लेकिन मैं भी तो इंसान ही हो ना हर लड़की की तरह मुझमें भी तो फीलिंग्स है तुम्हारी गर्फ्रेंड है? नहीं है बॉइफ्रेंड? लव नहीं बोल सकती हूं नाइन स्टैंडर्ड में क्रश था पर वो तो मेरा क्रशी रह गया और अभी प्यार करने के लिए टाइम नहीं है चलो मेरा छोड़ो तुमने अभी तक किसी से प्यार क्यों नहीं किया? सब लोग मुझे पागल बोलते हैं वो तो है तुम गुस्से वाले हो इतनी रिक्वेस्ट करने के बाद भी तुम माने ही नहीं तुम्हें इंप्रेस करने के लिए मैंने फॉर्स टाइम साड़ी पहनी थी पता? साड़ी सूट्स यू स्माइल सूट्स यू हम सब को इस तरह साथ में बैटे कितना टाइम हो गया ना? सब लोग अपनी फैमली के साथ आ हैं तुम अकेले क्यों आया हो? कोई बात नहीं? अगली बार साथ मिली गया है क्यों भाई? अईश्वर्या क्या बोल गई है? अईश्वर्या? यह अईश्वर्या कौन है? इसके पीछे जो पढ़ी है वो लड़की कहां से स्टार्ट हुई है लव स्टोरी? बैंक से स्टार्ट हुई थी फिर ओफिस, कॉफी शॉप और अब तो उसके घर तक पहुच गई है कौन हो लड़की? वो मेरी बैंक कस्टमर है बैंक के काम से मिले थी बैंक के सारे काम तो दिन में किये जाते हैं तो फिर रात में किसी लड़की के घर जाने क्या ज़रूरत है? इसकी ज़रूरत नहीं है वो तो खुदी यहां पर आ जाएगी उसको बोलने की ज़रूरत ही नहीं है समझे ला तुम लोग रे ऐसी कोई बात नहीं है तुम्हें नहीं है लेकिन उस लड़की को तो है ना लाओ नंबर दो मैं पूछते हूं कोई ज़रूरत नहीं है वो खुदी आएगी जस्ट वेट वो यहां नहीं आएगी वो आ गई सॉरी फाहमिली गेट टुगेधर है ना यह तो बहुत सुंदर है हाई इसको यहां किसने बुलाया हाई क्यों राम अपनी गर्र्पेंड को मुझसे नहीं मिलाओगे गर्लफेंड नहीं है जिर्फरेंड नहीं है लेकिन तुमने तु बोला था बैंक में मिले थे वो मेरी कस्टमर है अफुक् indirectly ग्राम कृषना सुन्हीं रूरण्स के बचपन से फ्रेंड सो अधूलें अएच्छी इम雲ोग द Sultan की ट्रेनिंग में मिले थे। ओ, बैंक की ट्रेनिंग, तेरादूने होती है? अरे नहीं, बैंक ट्रेनिंग के लिए नहीं, हम लोग एक ही फुटबॉल टीम में सिलेक्ट हुए थे, उसी की ट्रेनिंग के लिए तेरादून गए थे, वहीं हम सब दिले थे तास्ट नाइस, और तुमारे ममी पापा? बेसा शोट, इसाओ नहीं हम चुटों के लिए लिएष्स रहे नहीं जाओ का चुट प्लीज एख यह माम झाले भाई आज तुमसे एक बात करनी है कौन सी है सिर्फ कुछी मिंटो में रेस्टोरंट में कहां क्या चीज है सही से बता दिया लेकिन एक लड़की के दिल में क्या है ये ने पता चला क्या तुम्हारे मेगा पिक्सल 576 को कुछ हो गया हा एई हाय लव यू हाई लाफ यू तुमने ज्यादा पी लिये नीचे बैठ जांस est motions र्ल्रामकरिष्ण या तुमने ज्यादा पिए है यह ओनुर Cook Okay, now stop the car. Stop! Just one week में इतना बड़ा डिसिजन कैसे ले लिया हूं, ये मत पूछना. मैं कोई 16 सल के पहागल लड़की नहीं हूं. जल्दबाजी में डिसिजन लेने के लिए. I'm much more mature than you think, you know. And I had a whole big company. सुनो, मैं तुम्हें हग करके रो ना चाहती हूं. और हग करने के बात मुझसे ज़्यादा तुम खुश हो जाओगे, ये भी बताया मुझे. ऐसी सूप विलिंग से मेरे अंदर, सब बताना पड़ेगा तुम्हें. हाँ? डून्ट यू अंडस्टैंड? क्या हुआ? एए! जस्ट अ मिनुट या हलो हाँ झाल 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 लाँ जह पूछ मैं दो जाँ फॉर्यू टूछ ए लुड लुड दो लुड है आउ पार मैं फिल यह लाई महां वाई सा अरा हैimana यह र हार है कि अijah रह फीर वाई में को ते डिंस आततमका यहा कि आकर दोIGN की झालू कि आफेखा से कई प्लाइouse युछ यप्रेंग गुछ युछ इसना और गुछ अभर गुछ अपकर स्झी घुछ भी पेधरों एक अबकर कर दो नह अए अपकर इसक पर गुछ शो अभर करह दो अभर बसे अएरी अभरे वार अशाए्ड़शा मैं अएर बसे अग्राया भीया नह चुछ आूज आज हैं forganey कर दुफ संब कर एultural कर चॲट से प्रिफ स्व्थ रह कर दो डो पाइट पार चेस था? गिमी ऑन है के लाइटे! पाइट भी पता है! रहुआ है टुर म्ही डिपारे छुड से राटCarны, क्या है। का ली मैड़त? से पारेस श् trucs किस ने भेजाये तुझे, किस ने भेजाये तुझे यह फोटोस तेरे पास काहा से आये, काहा से आये, पॉल यह गया नंबर अधी नेटवर कुछ ने पाहर है विस सभाव कॉंट भी रिचिट वाइनाव माल दालुदा अधी नेटवर कुछ ने पाहर है शहाए सबसके वाइनाव सर, अर्जुर वाइन नुगा पहुच गया क्या सर, बाके सबके फोन नौट रिचेबल आरे सर, दस मिनिट पहले हम सब साथ में थे प्लीज ट्रैक देर फोन हेड़कोर आजाओ, इमिड़ेटली ओक्योका, इम कॉमिंग सर, हमारे बीच फाइरिंग होई, सारे लोग मारे गए, यही लिखो, इसे मैं ले जारा हूँ, इसे मैं ले जारा हूँ, फिके सर, बाइदो वे, इसे इसके घर डॉप कर दो, जरूर लग पड़े दो सिक्योरिटी दो, राक सर, राक सर, राल, राल, उन लुगों का कुछ पता नहीं, अर्जुन, फैमिली को छोड़कर, बाकी, चारों को लेकर चले गए, ट्रैकिंग भी नहीं कर पा रहे हैं, इसके साथ इतना टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो, बाल, मुझ खल अपना, बाल, इसके साथ बाल, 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 ब तो खुद यार में रो तुम सारे लोग एक साथ मिल जाओगे ना तो भी सोहल भाई को टच नहीं कर पाओगे अरजुन यही एक सुबूत हमारे पास था और निंदेक्ट अबद क्विश्टिएल अब सोहल लेकिन इन्विस्टिगेट कैसे करेंगे इसके विना ओ मैं गौद अरजुन झाल झाल सलाम उलेकुम अर्जन भाई, दोस्त है न, इन्हें ऐसे देखके दर्द तो हो ही रहा होगा न, अरे ओ बिना मसल के पहलवान, तुमने सलीम भाई को मार दिया, तुम्हें क्या लगा, कि हम चुप बैठेंगे, नो, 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 दो घंटे तहकिकात करक टाइम वेस्ट किया तुने, और उसी दो घंटे में, दिल्ली से कराची, मैंने इने उठवा लिया, तेरे ब्रेन की प्रोसेसिंग मुझे, थोड़ी स्लो लग रही है, अपडेट कर साले, बेटा, तुम लोग, लेफ्ट से राइट पढ़ते हो, और हम लोग, हमेशा, वार बन जाता है, जब तुम वार की शुरुवात करोगे, तो हम वार की देएंड करेंगे, देएंड, बहुत सुना है तेरे बारे में, मिस्टर आरजुन, अंडरकवर मार्शिल, 100% सक्सेस रेट, जब ये सुनता होना, मुझे बहुत अच्छा लगता है, सच में बहुत अ फैमली से, चार लोगों को यहां लेके आ गया, तुम इंडियंस में दम है, तो आजाओ कराची, और अपने दोस्तों को ले जाओ, फिर देखते हैं, किस में कितना है दम, तुने माँ का दूद पिया है, तो वहीं रुख साले, अभी क्या करना चाहते है, उगुल करने, सेर, उन चारों को बचाने के लिए, हमें कुछ ने कुछ करना चाहिए, सेर, कुछ ना कुछ मतलब, सेर, आपको तो पता है कि, वो लोग रिस के ओप्रेशन करते हैं, सेर, तुम तो जानते हो ना, कुछ दिनों में G8 समीट होने वाला है, PM के साथ सभी लोग उसी तयारी में लगे हुए, पूरी दुनिया की नजर इस वक्त इंडिया पर लगी हुई है, और इस वक्त कराची जाकर रेस्क्यू आपरेशन करोगे तुम लोग, सेंसलेस, तो क्या उ देश के लिए अपनी जान देने को मैं हर दम तयार हूँ, पाकिस्तान में बैठा आदमी हम कौन है, हमारा नाम क्या है, हम कहां रहते है, हमारी फैमिली क्या है, सब डीटेल्स हासिल करके हमारी यह लोगो किड्नैप कर रहे हैं, तो इंडिया में उनका नेटवर्क कितना ब बारे में बात कर रहा हूँ, लोक, अर्जुन, तुम्हें जो टाइम दिया था, वो खत्म हो चुका, तुम कौन हो सब को पता चल गया है, तो अब तुम्हारा रो का कोई संबन नहीं है, यो गेट डैट, इन फैक्ट तुम यहां मीटिंग में हो, यह सब से बड़ी गलती ह सर, वी है प्लीज सर, उन चारों को इंडिया, तुम इसे यहां से जाने के लिए बोलोगे या फिर, मैं खोद इसे बोलूँ, सर वो, अर्जुन, सर, मुझे गवर्मेंट का सपोर्ट नहीं चाहिए, कराची के एजन्स का सपोर्ट भी नहीं चाहिए, सिर्फ आप जाने के और दीजिए सर, एमोशनल होने के लिए मैं कोई फादर या फ्रेंड नहीं हूँ, रॉक अचीफ हूँ मैं, मेरे उपर भी कुछ रूल्स है, अप्रूवल, अथ्रेजेशन, पर्मिशन, इनके लिए कैलकुलिशन की जरूर्थ होती है, यू नो देट, सो, उनकी जिन्दग लोगों की जान नहीं बचा पाए, तो देश को क्या बचाएंगी सर, अर्जून, अर्जून, इस फो दर रेकॉर्ड्स, यू नोट मैं बॉस एनिमोर, सो डॉन्ट ट्राय तो स्टॉप मी, वो चारों सिर्फ मेरे कलीग नहीं, मेरी फैमिली है, उनकी हिंमत मैं हूँ, उनक तुम यहां क्या कर रही हो, घर पर नहीं गई, सिक्योरिटी का क्या हुआ, तुम्हें अकेला कैसे छोड़ दिया, कौन हो तुम, रामक्रिष्न, तुम कौन हो, अभी तुम घर जाओ, मैं बाद में बताओंगा, जब तक मुझे सच नहीं पता चलता, मैं नहीं जाओंगी, मेरा नाम रामक्रिष्न नहीं है, शेलू, सबके परिवार वाले प्लेश्टेशन गए हैं, उन्हें कोई उठाया लिया है, ये कंप्लेन निखवाने, मैं तुम्हारे पास आई हूँ, सच्चाई जानने के लिए, अर्जुन, जब मुझे उससे प्यार हुआ था, तो पहले डड़ लग रहा था, फिर उसने मुझे सब सच बता दिया, तब मुझे लगा था, तुम उसके साथ रहोगे, तुसे कुछ नहीं होगा, ऐसा मुझे भरोसा था, आखरी महिना है, और दस दिन के बाद दिलीवरी डेट है, मेरा बच्चा बड़ा होने के बाद, पूछेगा कि, मेरे पापा कहा है, तो मैं क्या जबाब दूँगी, जिस दिन वो पैदा होगा, अपने बाप की शकल दिखेगा, और ये बैंकर रामकृष्ण का नहीं, अर्जुन का वादा है, अब तो तुम समझ गए न, मैं कौन हूँ और क्या हूँ, तुमने जिस से प्यार किया है, वो बैंकर रामकृष्ण एक जूट है, और ये सच है, मैंने तुम्हारी जॉब से या तुम्हारी नाम से प्यार नहीं किया, बैंक एमपलोई रामकृष्ण का टालेंट देखकर उससे प्यार कर बैठी, और अब जब पता चला है कि तुम कौन हो, तो मेरी नजरों में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ गई, मेरे लाइफ में कौमा कब लगेगा और फुल स्टॉप कब लगेगा ये मैं भी नहीं जानता, यहां किसके साथ कब क्या हो जाएगा ये कोई नहीं बता सकता, अर्जुन, लेकिन हम अपनी जिंदगी किस तरह जी रहे ये इंपोर्टन्ट है, इतनी बड़ी जिंदगी में खुशी का एक पल भी काफी है, बस जिंदगी पर मुझसे ऐसे ही प्यार करूँ, पासपोर्ट एक्सपायर हो गया मिया, फैमिली पूरी पाकिस्तान में रह गई, पुलीस को पता चला इल लिगली रह रहे हैं तो उन्हा को आरेस्ट कर लेंगे, दो लाख रुपे फीस है, और उपर का खर्चा तेरा, समझे, मालूम मेरे को पैसा भी लेको आया, परसों शाम तक जेसल मेर मार्केट में आजाओ, ट्रक वहीं से निकलेगा, हाँ जी, शुक्रिया जनाब, निखलता हूँ, जर रखर्चाई जर रखटता है, ज्यर मेरे कि इसल्राँ से वहीं से अज़ता है, ज्यर को आईए ड्रुपेट एंडिए में आईए जैए इसल्वार रखरर्चाई तोब सांवाई जया हाँ, जय को लायाँ जिए घ्र्चाट ज़ता है, ज्या खरुजए। भीए हैं ज़ इस वक्त कोई डिस्टर्बिंस नहीं, मैंने तुम्हें क्लियर समझा दिया था, उसके बावजूद ये सब हुआ है, it's a blunder on your part Sir, please let me explain, इससे रो का कोई लिना देना नहीं है, Arjun is not in order, he's thrown out, bank में leave नहीं लगा है, bank और रो के पास कोई information नहीं है, वो कराची ही गया है, ये बात अभी तक क्लियर नहीं है सर इसका मतलब क्या है, what does it mean, Arjun emotional है, ये तुम्हें अच्छे से पता है, वो अपने कलीक्स को बचाना चाता है, ये बात भी तुम्हें अच्छे से पता है, तुम्हें उसे रोकना है, ये नहीं पता है, क्या कर रहे हो तुम Sir, that's what I want to say I will not let anyone become an obstacle for India, Karachi में जो हमारे एजेंट से उनको orders बेजो, Arjun जहां भी दिखे, उसे खत्म कर दिया जाए Shoot that site, Sir, but is that clear? Assalamualaikum Sohail भाई, मैंने आपको पहले ही बोला था, कि Arjun को छेड़ो मात, और अगर छेड़ो, तो छोड़ो मात, लेकिन आपने दोनों नहीं किया तो क्या हुआ? मेरा गेस सही निकला, Arjun रोल्रेडी कराची पहुँच चुका है आप हसर है? तो क्या करो? सब सही हो रहा है मैंने जैसा प्लैन किया, वो बिलकुल वैसा ही कर रहा है शेर की नजर अपने शिकार पे, शिकारी की नजर अपने शिकार पे अगर ऐसा नजारा देख जाए तो शिकार देखने का मजा ही कुछ और है अब शेर बकरी के पास जाए यह बकरी शेर के पास आए तो वो बकरी बचेगी क्या आप भूल रहे हैं वर्जुन तो मैं सोहेल हूँ कराची मेरी है यहां हर कदम बे उसकी मौथ है आए जराव बुके मिलेगा मिलेगा नसा बताइए कौन सा चाहिए गार्डन रोज, डलिया, लिली, शिल्वर डॉलर, पिंक लोटस यह लीजी शुक्रिया मिलेगा मलत फस्वके लिए ज करेंक स्था स्वक्र जरम बप्स्प्राज वरॉ कि अब आउट, आइफ सीन यू, यू कम आउट नाव, तुम यहां क्या कर रहे हो, बात करनी है, तुम्हें देखते ही, शूट करने का ओडर है, इतनी रिस्क लेकर इतनी दूर आया हूँ, सिचुएशन को समझ जा, तुम्हारी सिचुएशन मुझे नहीं सुननी, यहां क्यो हूँ आए हो, यह बताओ, वरना इस गन की सारी गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूँगी, समझे? अगर मैं गन से डरता, तो रौ में शामिल नहीं होता, अगर मौद से डरता, तो कराची कभी नहीं आता, हम बात कर सकते हैं? यहां हर जगा उसके आदमी है, तुम्हारे लिए यह सही जगा नहीं है, तुम्हें एक एड्रस देती हो, तुम वहाँ पर आजा, सबसे पहले फात्मा बाजार आएगा, उस बाजार से तुम्हें सेकिंड लेफ्ट लेना होगा, 500 मीटर की दूरी पर तुम्हें एक पुरा लेफ्ट में छोटी विंडो है, उसे खौलो, उसे खौलो, वान, सिक्स, सेवन, नाइन, क्या बात करनी है? सोहेल, मेरे टीम के चार लोगों को किड्नैप करके यहाँ पाकिस्तान लाया है, उन्हें जहाँ भी छुपाया है, वहाँ से उन्हें आजाद कराके इंडिया ले जाना है, इंपॉसिबल, सोहेल, इब्राहीम कुरैशी की तरह नहीं है, दस जगाहों पे दस लोगों को वो एक साथ एक बार में ऑपरेट कर सकता है, अगर यहाँ अपने दोस्तों के लिए आए हो तुम, तो उन्हें भूल जाओ, आल्रेडी मार दिये गए होंगे, अगर मार नहीं होता, तो उन्हें इंडिया में मिलते ही मार देता, इतनी प्लैनिंग, इतना एक्जिक्यूशन नहीं होता, किसी वज़े से उन चारों को जिन्दा रखा है, बचाना है उन्हें, जो बोल रही हूं तुम्हें समझ नहीं आता, ये कराची है, यहां कुरैशी को कोई टेच भी नहीं कर सकता, कब कहां क्या हो जाए इसका कुछ भी पता नहीं, यहां का शासन भी उसके ओर्डर फॉलो करता है, आम से लेकर हास तक सबके सब उस कुरैशी की घुलामी करते है सोहेल को पकड़ना मुश्किल है, नहीं मिलेगा तुम्हें, मिलेगा, इतनी सिक्योरिटी होने के बाद भी वो अपने घर में ही बैठा हुआ है, सोहेल कोई खुश्बू नहीं है, जो अपने आप ही फैलेगी, अगर वो कुछ करना चाहता है तो एक जगा पर नहीं बैठ स चाहिए, वन थर्डी कैमराज, और ये कैमराज उनकी नजर में ना आए, इस तरह से फिट किया है मैंने, बट नो यूस, हर एक इंसान का तो डेली रूटीन होता है, लेकिन सोहेल का कोई रूटीन नहीं है, सोहेल का कोई रूटीन नहीं है, तो क्या हुआ, इन वीडियोस के अंदर एक क्लू है, जिस रोड से सोहेल का कॉन्वोई गुजर रहा था, वहाँ एक बार भी रेट सिगनल नहीं हुआ बताया ना कि यहाँ कुरैशी फैमली को प्रसीडेंट से बढ़कर इज़द दी जाती है अगर सोहेल का प्रोग्राम फिक्स नहीं है और सोहेल का कॉन्वोई रोड से जा रहा है तो उस रोड के हर सिगनल पे गाड़ी रुकेगी हर जंक्शन पे वहाँ के ट्राफिक पुलीस को इंस्ट्रक्शन दिया गया होगा सोहेल का प्रोग्राम अगर किसी को पता है तो वो है कराची ट्राफिक पुलीस डिपार्टमेंट वालों को सो सिर्फ कमिशनर आफिस से ही हमें सोहेल के इन्फरमेशन मिल सकती है ट्राफिक कमिशनर का आफिस का है सोहेल के मेल्स आयसाय के मेल्स जरूरत पढ़ने पर हैक कर सकते हैं पर कमिशनर के मेल्स को एन्क्रिप्ट कर लिया तो हमें सारी इन्फरमेशन मिल सकती है मुझे कमिशनर की सारी डेली रूटीन डीटेल्स चाहिए कमिशनर डेली सुभा 11 बजे ऑफिस जाता है वन टो टूल लंच इवनिंग 6.30 प्रिस्टिक्टिट पब में जाता है डेली इवनिंग 6.30 तो 9.30 कमिशनर लड़कियों के साथ पब में रहता है इस अ वुमन आइजर शाम के नमाज के टाइम पर कमिशनर ओफिस में सिक्योरिटी थोड़ी कम रहती है हम उस समय का इस्तमाल करके कमिशनर के लापटॉप से सोहेल का मेल डी क्रिप्ट करेंगे और कमिशनर का रूम एकसेस करने के लिए हमें उसके फिंगरप्रिंट चाहिए होंगे इसलिए बीत है शाम के लिए शाम के लिए अवास, जन्रेटर चालू कर इज्ञाण झाल झाल खूल excuse me can I offer you a drink yeah sure thank you यहां है आली खान नाइस मेटिंग यू सुबेदा कमिशनर के थाम इंप्रेशन प्रीव बुक्राइस मुझए टींप्रेशन मैं आगे यूंप्रास अगी दैले राना मुझए यू मैं आगे राना मुझए राना आगे डाना अभी आणके काई आणके है ऐसते प्रप्राप्रेश्राइब गाडर्ट भीत शविए अनुम रखर में और लूम है औरे कि नहीं एवना के दूख बाड्ट ट्रॉद्ट, तुम इंप्रिशिन सक्छल को यह तो अनुम अब हमें तुम नु मत इंके लिए इसंक अज़ को प्र कि अवाद बीजोरी? है? कॉल है? यह लो? मैं को बार बार फोन कर रहा है और बोल भी नहीं रहा है शुबधा वोईस कमांड चाहिए मुझे जल्दी तर इस नो टाइम क्विकली अच्छली मैं सुन नहीं पाई बाहर शोर था काफी वन विनुट अच्छली मुहम्मद अले महममद अलि कान वैं अलिय अलियBy अलिय। मुहममद अली कान अलिय। मुहममद अलिय। शुपन्य। अर्य। I'll test your eyes, ектॉ और अप्खिए अर्जुन भी अर्जुन अर्जुन है जब दिए अर्जुन भी अग्यान विए रखिए यह कर देखिए दिएक्ष कुमोन, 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 कुमोन अए, यह हो गया से, सबन्दन राओ क्या हुआ साप क्या कर रहे थे तुम लोग साप, मैं तु नमाज बढ़ने किया था कल शाम को सोहल इस होटल में जा रहा है पर किसे मिलने के लिए सम प्राइवेट जेट होना सो वाट नेक्स्ट मैम आप डिक्की खोलेंगे प्लीज कमिशनर ओफिस के मेल पे जो मेंशन है वो स्टा होटल यही है सोहल आएगा तो फॉल से क्यार्टी रहेगी ग्राउंड फ्लोर से लिफ्ट यूज करेगा वो जो स्ट्रेट नाइन फ्लोर पर जाएगी सोहल लिफ्ट में इंटर होते ही डरेक्ट 9th फ्लोर पर जाएगा पर हमें उसे 4th फ्लोर पे रोकना होगा 4th फ्लॉर के सारे CCTV कैम्राज मेरे कंट्रोल में होगे सोहल हमारे कबळे में होगा और यह सब होगा क्यासे? सक्शन टेक मेकयानिजम उसके उपर एक बार पैर रखने से, माइक्रो सेकंड्स में वहां से एक इंजेक्शन सीधा निकलेगा एक सेकंड के अंदर ब्रेहोश हो जाएगा वो रूम में ले जाने के लिए फाइव सेकंड्स, भागने के लिए टू मिनिट्स सोहिल को किड्नैप करके हम होटल के बालकनी से बाहर आ जाएगे फंक्शन फर्स फ्लोर पर होगा फंक्शन चार घंटे तक चलेगा और इन चार घंटों में सोहिल कम से कम एक बार वाश्रूम ज़रूर यूज़ करेगा वाश्रूम यूज़ करते समय हम सोहिल को कैप्चर कर सकते हैं सेडेशन से वो छे घंटे तक नहीं उठेगा पर उसके साथ तो सिक्योर्टी होगी ना हम उसे यहां कैप्चर नहीं करेंगे लेडीज वाश्रूम में और इस प्लान को एक्जिक्यूट मैं नहीं करूँगा तुम करोगी मैं इस वेंटिलेटर का एक्जिट पॉइंट कहा है इस नौट अ बिग डील बस हमने चो सोचा है वो हो जाए होप सो लेकिन सोहल को उठा पाओगी ना क्या है मैं पॉर इस बालीज आ जचेड लिफ्ट ट्रॉम्य करुछ द्धा है तो द्रॉम्य करेंगा लोगाँ देखला पांस जड़े प्रुष्क टुष्क सब्सक्राइब टॉड़े अजए अच्छिट अच्छा यह लिफ्ट काम नहीं कर रही है और उस लिफ्ट में जाए ना थेक है बेटा कि ऊ Turnsाह में नहीं ऱुश। कि चसे प्र Parece vector वोड़ है तू सिकुरिटी सर पावर प्रोब्लम इस बें च्लियर शुट अल्सिकुरिटी रपोरी मेडितली तू नाइट फ्लोर झुल नोगे तू मुझा करेंगे तू सुवेडा अवर्टीक कोलेप्स अर्जुन आम चाहिए हम जो भी कर रहे हो उसमें बहुत बड़ा रिस्क है तूम्हें फ्रेंट्स को बचाना है तो और सबसे पहले तुम्हें जंदा रहना होगा सोहिल हमारे हाथ में होगा तो ही हम उन्हें बचा सकते हैं और कोई रास्ता नहीं है अर्जुन टाइम नहीं है यू अफ्टे एग्जेकूट प्लान बी यू अफ्टे गो नाँ गो ओके जुबेदा सलाम वालेकूम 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 असलाम मैं बढ़िया हूँ आज बढ़िया है अर्जुन या अब कुछ रावाश्यू और दिव दो गो गो को साह्ट इफितलेटर से लेडीज बस्टेर्शोम से लडिक्ली घांटीन किसी भितारा इंजिक्शन देकर भयोश करो मत महँआ ट вокल Bonino 시ब ऑने 21 चाहिँ पर गोर मशें रेटें लेक्टेश्या इस प्लेवी अप्रेतिं दो अर्चुन यह जो प्रवापनिंग, यह लिए प्लेव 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 तेन मिनिट तुम यहां से चले जाओ कर दो कर दो मिनिट अर्वापनिट के को अ curriculum motive for the वेल्कम तो माई कराजी बट वाट इस अर्जुना तू तो मार्शल अंडरकवर हंडेड परसंट सक्सर्स रेट क्या क्या बोला जाता है तेरे बारे में मैंने सुना है लेकिन क्या करें तेरा ये प्लैन फेल हो गया कितनी आसानी से पकड़ा गया तू मैं अपने प्लैन के बारे में क्या बता हूँ सोहेल ये तेरा कराची है यहाँ पर तू एक होटेल में है ये तुझे पता होगा होटेल तेरे कंट्रोल में है ये पूरे कराची को पता होगा बट इस कंस्ट्रक्शन में कितने कॉलम्स हैं कितने बीम्स हैं कितने कॉरिडॉर्स हैं कितने रूम्स हैं कितने फायर एक्जिट्स हैं कितने इसकेप रूट्स हैं कि मुझे पता है इसे प्लास्ट करने के लिए मेरे ख्याल से 20 kg RDX काफी होगा ना सिंगल बटन यौर चेप्टर क्लोस तेरा बाप बिकम्स लावारिस अर्जन छोड़ दिया तेरे को चल निकल अबे बटन पे फिंगर मेरा है दबाओं क्या कि सबको बाहर जाने के लिए बॉल है कि वाश्रूम चलें क्या कि अब तूने सोचा तेरे दिखाई न देने पूरा कराची ब्लास्ट हो जाएगा ऐसा नहीं हो अरे मेरे दोस्तों को कहां चुपाया तुने बॉल तू कहना क्या चाहता है मुझे बता सकता है बट तुझे जो चाहिए वो सोहल से पूछना होगा मैं सोहल नहीं हूँ सहल का हमशकल हूँ अर्जुन से मुलाकात करने के लिए मेरे हमशकल को वहां बेज दीजिए जिससे कराची में उसका सपोर्ट करने मला एजेंट और उसका सेफ हाउस सब फिनिश अर्जुन से आजे आजेंड़ा नहीं वर्ड वार टू में ब्रिटिश जनरल ने 9-11 में हिलेरी क्लिंटन ने हमशकल का इस्तमाल किया कई सारे वर्ड लीडर्स हमशकल इस्तमाल करते हैं यहां पे सोहेल भाई का हमशकल मुझे सोहेल समझ के बात कर तेरी हर बात उन्हें सुनाई देगी नहीं समझाओ आयम कनेक्टेड टो जीपियस यू अगॉन बेबी वो मुझे जिन्दा चाहिए ले के आओ अर्जुन पूरे प्लेस को घेर लिया गया है यह सेफ हाऊस है यू आओ तो डू बट तुम यह लोग यहां पर मेरे लिए आए हैं गो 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 सुवेदा टेक दिस बटाओ लिए सुवेदा है अर्वरी का टेए सुवेदान यह रिए अर्वरी को चाहिए जिस प्रॉफ सुवेदान थेछिए यह रिए Тikte कि व травे हैं। यथा है. पलना कि ऩुछनी कि व वाह glory樣! ब म् म् पलना कि वी कि वीक पर के वी लग में लुड कर दो है। झाल प्राइब कर और श्राइब करें तो पाराइब करेंज दूई झालियों आजाए! झणा प्रॉपोज जए यह जख्डर जवाल में हैde handi सबाँ जआ तराव 1 002 003 004 001 001 003 001 001 001 001 001 002 001 002 001 003 003 00 northeast ये क्या हो रहा है सोहिल? क्योंकि आइसा? मुझसे बात किये बिना मेरी परमिशन के बिना public place पर open firing हो रही है बिलाल साभ बिलाल साभ be patient हम जीते हैं पाकिस्तान के लिए मरेंगे पाकिस्तान के लिए यही स्लोगन होना चाहिए हर पाकिस्तानी का तुम्हारी ये स्पीच किसी रोड शो या क्राउड पूरिंग के लिए सही हो सकती है सोहिल लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसे आने वाले वक्त में पूरी दुनिया को जवाब देना पड़ेगा तो मनमानी मत करो तो जाओ, अकेले लड़ो फिर समझ में आ जाएगा के हिंदुस्तान काफिरों का रही वीरों का देश है और अगर वो काफिरों का देश होता तो अब तक हमारे हाथों में होता जाओ, अमेरिका से भीग मांगो बेटा, जबान समाल के बाद कर नहीं तो ISI के रिस्पेक के लिए अगर तुझे उठा सकता हूँ, तो नीचे गिरा भी सकता हूँ क्या करेगा, क्या करेगा तू सोहेल भाई मेरी टेंशन का ये तू पता हिए आपको पंद्रा घंटे के अंदर उसे पकड़ कर तुम्हारे सामने खड़ा करूंगा तूम सर्फें तजार करा बन्न करो कराटी पंद। उपर जा के चेक करो कर थे चेक कर दो किया जए मोशा चाहर जुआ इपनाइट कर दो किया जाए मदा दो किया जाए? आपका रिए सच्च्छ। वाज़ बॉडी में दो बुलिट जाने के बाद भी वो अभी तक मेडिकल शॉप में नहीं गया करांची में कौन उसकी मदद कर रहा है पता करा पता चल जाएगा यह मेरा घर है डरने की जरुवत नहीं है मेरे अलावा कोई नहीं रहता यहां मैं यहां पर रहूंगा तो तुम्हारे लिए रिस्क है पर बाहर जाने में उससे भी बड़ा रिस्क है समझे यू वना नो वोट सापनिंग इन कराची बाहर तुम्हारे लिए मौत इंतजार कर रही है मुझे मेरे दोस्त जिन्दा चाहिए कुछ भी करके उन्हें बचाना ही होगा मेरे डैड रॉ एजेंट मैं पिछले 35 साल से पाकिस्तान में रह रही हूं डैड यहां कम्यूनिकेशन इंजीनियर बन के रहते थे एक हादसे में उनकी मौत हो गई मैं यहां आप्छाइव को और आप सकते हो है दो यहां दोने हो चाहिए कि बताना चाहो तो बता सकते हूँ हलो हलो अर्चुन मुझे पता है कि फोन पर तुम ही हो अर्चुन प्लीज बात करो मुझसे अर्चुन बागी गल्फरेंड्स की तरह मैं भी पता नहीं कब आओगे इस इंतिजार में रहती हूँ डिनर के लिए चलो मूवी लेकर चलो मेरे साथ टाइम स्पेंड करो अर्चुन आता है तो बस इक फोन कॉल लेकिन तुम भी मुझे उतना ही मिस्स कर रहा है यह फीलिंग ही मेरे लिए बहुत है अर्चुन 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 क्या हुआ मैंने गुलबर मंगले के पास जो सर्वलांस कैमरा रखा था वो अर्चुन 130 कैमरास मेरी गरांची में वो भी मुझे बिना पता चले वह मानना पड़ेगा ISI को तुमसे ट्रेनिंग लेनी चाहिए वटा एजेंट है यहाँ है यहाँ यहाँ तेरी चारों दोस्त कहा है और किस हालत में हैं उन्हें बागलों की तरह तु डूण रहा है ना है ना यू ओन टूसे हूहूहु से हलो तो यूर फ्रेंड्स यूर अट तेकिंग नीश्ली रुष पोग। उसको कुचमा तकरना, उसको कुचमा तकरना लो नो बिया नो ब महें नाइ नाइ आइ आँ असली दुग करके का briक貛 врем तेरा एक एक कदम जैसे जैसे मेरी तरफ बढ़ता जाएगा, मैं एक एक को मारता जाओंगा, फिर भी तो यहां आएगा, तेरी मौत को रिकार्ड करके, इंटेनेट पे वारिल कर दूँगा, समझ में आया, इसका वीडियो रेकरडिए रिकार्डिग है, वीडियो रिवाइज पर किर काता है? Yes. परिए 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 ग्रब्दार, वीज़ रफिर पर द्रूदा, आख़गे परिए पर्रफिर कर दूदा, जोमेज ए वी अख़गे, इस मोसको ते अचिह है, कुछ ये दिनों में जी एट समिट होने वाला है जलदी सेंगपूर में जी एट समेट जिस बिल्डिंग में होने जारा है वहां 76 कैमराज बाहर 120 कैमराज अंदर ये जी एट समेट 28 को हो रहा है हम 26 को उन तीनों को सिंगापूर सीक्रट तरीके से ले जाएंगे इस बिल्डिंग के आसपास लगे, हर कैमरे पे हमारी नजर रहेगी ताकि वो बच ना पाए So, प्राइवेट जेट में उन तीनों को साथ में जी एट समिट में भेजा जाएगा और वहाँ वो अपना प्लान एग्जेक्यूट करेंगे कैसा प्लान? 28 तारिक को इन तीनों को विल्चेर पे बिठा के उस बिल्डिंग के अंदर एंटर कराने की कोशिश करेंगे सक्यूरिटी उन्हें रोकेगी उसी टाइंग पे उनकी बॉडी में हमने जो बॉम लगाया होगा उसके रिमोट की बटन हम तबाह देंगे फिर बॉम पर उससे पाकिस्तान को क्या फाइदा होगा इंडिया कहेगी कि ये पाकिस्तान ने किया और पाकिस्तान ये प्रूब करेगा कि ये इंडिया ने किया पर कैसे हमारे पाकिस्तानी गृप को वोल मीडिया में अनाउंस करने के बाद वो सब इंडियन रॉइजंट्स हैं ऐसा इंक्वाइरी कमिशन के सामने पाकिस्तान सबूत देगा दरसल पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जारी है ये जी एट कंट्रीज बोलेंगी उसके बाद इंडिया वाले कितने भी सुबूत दिखा ले कोई फायदा नहीं होगा कैसे भी कैसे भी कैसे भी उसे रोक नहीं होगा अर्जुन अभी तक जिन्दा है जिन्दार रहना चाहिए बिलाल सहाव जी एट समिट हो जाने के तुरंत बाद अर्जुन हमारे अहां सीक्रेट मिशिन पे है ये बता के हमारे पास जो विडियो फुटेज है जी एट के सामने प्रेजेंट करतेंगे और जो बॉम ब्लास्ट होगा उसका जिमेदार अर्ज समिट में एक ही दिन बचा है तुम्हें पता है ना उधर सोहेल के साथ पाकिस्तान की गौर्वर्मेंट कड़ी है और तुम्हारे साथ मेरे अलावा कोई नहीं है कैसे फाइट करोगे अर्जुन जुबेदा अब्दुल सलीम सीर्या आ रहा है यह इन्फॉर्मेशन पास करने वाली यही थी वहाँ पर तुम्हें हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी सर्दार एरिया में एफाई हेट क्वाटर के सामने हमारा एक एजेन भुके शॉप चला रहा है यूगो एन मीट हिम फिल गाइड यू तू आवर लोकेशन सिर्फ कवर अलग हुआ है मिश अंचानक के इस ओन सर्फ मेरा गेस करेक्ट है अर्जुन वो लोग हमारे आद्मियों को कल साड़े ग्यार बजे कराची से प्राइवेट जित में लेकर जा रहे हैं और फिर वो इंडिया पर ब्लेम करेंगे आई नो वी और त्रेट सर्फ पर सोहेल जरूर कोई न कोई घलत ही करेंगे इगो अब्दूल सलीम को सीरिया भीजा कराची में रॉइजंट्स कौन है ये डीटेल्स जानने के लिए रॉइजंट्स के साथ जी एट समिट डिस्ट्रॉय करना चाहता था हमने उसे रोग दिया उसी एगो की वज़े से सोहेल हमारे बंदियों को एक्जिक्यूट करने का प्लान कर रहा है और डॉट्स अरना कनेक्टेट उसकी ताकत उसकी कमजोरी एक ही है उसका इगो तो अब क्या किया जाए सोहेल ने उन्हें कहां रखा है कहां लेके जा रहा है कुछ पता नहीं है उसकी सिक्योरिटी में घुसकर कुछ नहीं कर सकते यहां का एरपोर्ट पहले उन्हें मूव करेंगे और उनके सर्कल क्रॉस करते ही हम उन पर अटैक करेंगे वहां पर क्या हो रहा है यह समझने से पहले ही हम अपने लोगों को रेस्क्यू कर लेंगे करांची में हमने सारे एजेंट्स को एक्टिव कर दिया है वो लोग भी स्मिशन में होगे प्रेसजिका थान construct करांची कंद्स के उनका और अम्हां évidemment कर झांची को में सुन। की को में नाश् उसमे से एक और कौनवाई बाहर निकल रहा हैं, हमारे लोग किसमे हैं बता दें, कितने भी कौनवाई निकले सभी को ऐरपोर्टी जाना है, सर, दे विल कनवर्ज आड वहाब जंक्षन अर्जुन तुम जिस तरह से बता रहे हुआ, क्या वह लोग सच मुछ वहाब जंचन पर ही जा रहे हैं। I can see them, sir. Ready, all the vehicles are taking different routes. वो लोग कहां जा रहे हैं, पता नहीं। हमारे लोगों को किस कार में ले जा रहे हैं, पता नहीं। एक कॉन्वोई टाइम पर स्टार्ट नहीं हुआ, sir. There was some delay. ये vehicles इस वक किस route पर जा रही हैं। ये इन vehicles को भी नहीं पता, sir. Soehil, उनको सारे instructions दे रहा है, sir. ऐकर पाब, Soehil उन्हें कौन सी कार से instruction दे रहा है, ट्रेक करो. वो किस कार से instruction दे रहा है, ज़रूरी नहीं है, sir. कहां से instructions आ रहे हैं, ये ज़रूरी है. अगर हम Soehil को रोक लेते हैं, तो… jewelी बी रुप जाएगा. गिप में दे ब्लेड़ी एर्स अन दे कार्स यहां से लेफ्ट अन लूग टेका राइट जार इमीडियेटली अर्चुन सभी कार्स को एक ही जगह से इस्ट्रक्शन आ रहे हैं सौहेल सौहेली इस्ट्रक्शन दे रहा है सेवन किलो मेटर टूलियो रेस्ट सारे इंस्ट्रक्शन वही से आ रहे थे कम्यूनिकेशन रिलोड कर दिया होगा उस्ते लगता है वो बिद्माश कहीं और ही है जो समय बर्बाद कर रहा है अर्जुन वो लोगे अर्बोर्ट पहुंच चुके हैं अर्जुन वो लोगे अर्बोर्ट पहुंच चुके हैं हर्य आप वी डोंट आप टाइम अर्जुन वो यही कहीं है अर्जुन, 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 और लोगों तुम्हारे फ्रेंज को फ्लाइट में बिठा दिया है, सार वो नीचे टनल में है कर सार दियुन, अर्जुन, अर्जुन, और भॉब्लाष चीर्ट सुमित नहीं होगा वाँ? इस आन्युन, जिस हटल में थेरह हैं वहाँ होगा 180 तॉन थेलिगेट्स, श्युन, 3 बोब्मुझ थैष्य। नहीं, जैएध पर्णी दोस्त The flight is on the runway already कि लुटे सकतिके रुड करते हैं हाँ सोहल अर्जन पेस टाइम उन कर अर्जन फ्लाइट को इस से वक्त रोक नो दाद नो फ्लाइट नहीं रुकी तो सोहल की सांसे रुक जाएंगी । यू कृण से अरुक काृणicana क्लाओ इलक्स होग सल्द क्योस kitty यू क्योस हो क्योस क्योस प्लाइट.. में बाइब पॉसिबौन.. नाठीट झाल.. वा दू आरपोर्ट से पार्ड गहाएब शृषण रहा है? वस एर पॉसे एरपोर्ट से इंडियन चेक पोस्स नंबर 45 पहुचने के लिए दो खंटे लगेंगे मेरे फ्रेंड्स को महा लेकरा, मैं तेरे सोहल को वही पर दूँगा Your time starts now गुरेश भाई, पिछले तीन महीने से इस मिशन पे काम चल रहा था, पता है न आपको? यह पाकिस्तान की इजद का सवाल है यह मेरे बेटे की जिन्दगी का सवाल है Let me get Sohail back I will show him Who I am I will show you I will show you I will show you Go home, I will show you I will show you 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 पाकिस्तान की बॉर्डर को बदलने के लिए मार ना तेरे कराची में आकर तुझे कराची से बाहर निकाला है जो मौत से नहीं डरता वो तेरे बुलेट से क्या डरेगा कुरेशी अर्जन तेरा फोन बज रहा है तेरा बेटा सोहेल उठा सुहेल सुहेल तुम देखतों ने बेटा असलाम आलेकुम कुरेशी भाई पहचाना मुझे कुलकर्णी साहिब ओ, थैंक्स मुझे याद रखा इसलिए अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हारा बेटा गव्मेंट कस्टड़ी में नहीं है इस समय वो मेरी कस्टड़ी में है जब तक मैं ओके नहीं बोलूँगा तुम्हारा बेटा यहां से हिलेगा भी नहीं यू हैव तो टेक अ कॉल हीर्स दील हम चारों लोग बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे लेकिन तेरा बेटा इंडिया बॉर्डर तक नहीं आएगा तुझे देखते ही शूट एट साइट का ओडर दिया था इंडिया वालोंने फिर तुने इतना बड़ा रिस्क क्यों लिया तुझे बताने का कोई मतलब नहीं है क्यूंकि तु अपनी जान बचाने के लिए पाकिस्तान आया और मैं इंडिया को बचाने के लिए पाकिस्तान आया मुझे टच करने वाला कोई भी करांची से आज तक जिंदा इंडिया वापस नहीं गया एवरिटिंग अज़ बिगिनिंग कुरेशी सौहर सौहर, तो ठेक गाएना तो ठेक आने बच्चा सौहल सौहल कहा है बता मैं रिष्ट सौहल सौहल कहा है अर्जन पुरेशी जिस बॉड़ी डबल का इस्तेमाल तुने मुझे पकड़ने के लिए किया था उसे बॉड़ी डबल का इस्तेमाल करके मैं तेरे बेटे को यहां ले आए ही हाहा आए शौत इंडियर पोस्टिरियर पे गोली निकाले तो बच जाएगा ले जाओ यूआ वाट टो डू याद कर मेरी पंचलाइन क्या थी एक्सपेक्ट दा अनेक्सपेक्टेड मेरा बेटा जब तक वापस नहीं आ जाता मैं इंडिया को चैन से रहने नहीं दूंगा अर्चन इतनी तकलीफ मत उठा तू जी एट समिट होने के बाद पाकिस्तान खुद तुझे इंडिया के हवाले करेगा यू सून किस्तान प्यारा लग रहे ना सो शीट व्लेलेले अरे यह तो बिल्कुल तुम पर गया है वही आंखे वही नाक देखो अर्जुन बिल्कुल इसी की तरह है ना किसी इर्रिस्पॉंसिबल के तरह बाइक अग्सिडेंट या खार अग्सिडेंट में उनके मौत नहीं हुई है और नहीं किसी फालतो जगडे या शराब पीकर उनके मौत हुई है उन्होंने अपने देश के लिए अपने प्राणू के आहोती थी है आयों और मैंनों भारत के सबूतों को नजर में रखते हुए जी एट कंट्रीज ने फैसला किया है कि पाकिस्तान खुरैशी को भारत के हवाले कर दे। इस मिशन में एक पार्ट पेंडिंग रहे गया है वह क्या यह गद्दार है तुम्हें कैसे पता चला रहा सर कर दो